नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भूमि सुधार के बारे में, land reforms के बारे में कि ये क्या होता है और भूमि सुधार के उद्देश्य क्या हो सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं भूमि सुधार कार्यक्रम के बारे में। होता क्या है कि आप लोगों ने भी देखा होगा कि कृषि क्षेत्र में कुछ लोगों के पास तो बहुत अधिक मात्रा में क्या होती है, भूमि होती है, ठीक है। और वहीं अगर हम दूसरी ओर बात करें कुछ ऐसे लोगों की जो कृषि क्षेत्र से पूर्णतः वंचित होते हैं। परिणाम क्या होता है कि एक ओर तो जमींदार और दूसरी ओर किराए पर भूमि जोतने वाले जो काश्तकार होते थे या फिर भूमिहीन श्रमिक, इन सभी के बीच में क्या हो गया था, असमानता बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। और असमानता बढ़ने के कारण भी बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कि एक किसान तो वो जो जमींदार है जिसके पास जमीनें हैं, बहुत बड़ी बड़ी लैंड है जिनके पास, और एक वो जो उन्हीं के लैंड पर क्या करता है, श्रमिक बनकर कार्य करता है। तो असमानता तो बढ़ेगी। अब स्वतंत्रता के पश्चात हुआ क्या, लोगों का ध्यान ये जो असमानता है इसकी ओर गया, इसके अपोजिट डायरेक्शन में गया। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद संविधान लागू किया गया जो बेसिकली जाति विहीन और वर्ग विहीन समाज के लिए क्या था, प्रतिबंधित था। अब यहाँ पर सोचा गया कि कुछ भूमि सुधार प्रयास किए जाएं जिससे कि क्या होगा, सामाजिक और आर्थिक असमानताओं को समाप्त भी किया जा सकता है या फिर उन्हें कम किया जा सकता है। जितनी भी पहले जो असमानताएं थी, विषमताएं थी, उनको क्या किया जा सकता है, समाप्त कर सकते हैं या फिर खत्म कर सकते हैं। तो इसी दृष्टि से भारत में भूमि सुधार के अनेक प्रयत्न हुए। तो अब सबसे पहले हम जानेंगे कि भूमि सुधार होता क्या है और उसके उद्देश्य क्या हो सकते हैं। भूमि सुधार का अर्थ दो प्रकार से लगाया जा सकता है, एक संकुचित और दूसरा विस्तृत। सबसे पहले हम जानेंगे संकुचित अर्थ में कि भूमि सुधार होता क्या है। भूमि सुधार से छोटे कृषक एवं कृषि श्रमिकों के लाभ के लिए भूमि स्वामित्व के पुनः वितरण से है। मतलब जो भूमि सुधार कार्यक्रम है उसमें जो छोटे किसान हैं और जो उनके कृषि श्रमिक हैं उनके लाभ के लिए भूमि का स्वामित्व उन्हें पुनः वितरण किया जाए, इससे है। अब हम जानते हैं कि विस्तृत अर्थ में भूमि सुधार का क्या अर्थ है। विस्तृत अर्थ में अगर भूमि सुधार की बात की जाए तो भूमि सुधार से तात्पर्य है कि किसी संगठन या भूमि व्यवस्था की संस्थागत व्यवस्था में होने वाले परिवर्तन से है। अब जो भूमि व्यवस्था है, लैंड टेन्योर्स है, उसकी जो व्यवस्था है उसमें जितने भी चेंजेस होंगे सरकार के द्वारा वो सभी भूमि सुधार के अंतर्गत किए जाएंगे। ये था आपका संकुचित अर्थ में भूमि सुधार का अर्थ और विस्तृत अर्थ में भूमि सुधार का अर्थ। अन्य शब्दों में अगर बात की जाए तो भूमि सुधार से तात्पर्य भूमि स्वामित्व का उचित व न्यायपूर्ण वितरण करना है।
अब जो भूमि सुधार है उसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि भूमि स्वामित्व का उचित और न्यायपूर्ण मतलब समान वितरण हो, भूमि सुधार है। स्वतंत्रता से पूर्व ब्रिटिश शासन में उनका जो एक मेन ऑब्जेक्टिव होता था वो यही होता था कि वो कैसे ना कैसे करके अधिक से अधिक मुनाफा कमाएँ। इसीलिए उन्होंने अनेकों राजस्व प्रणालियों का आरंभ किया। फॉर एग्जाम्पल जमींदारी व्यवस्था, रैयतबाड़ी व्यवस्था, महालबाड़ी व्यवस्था और इजारेदारी व्यवस्था। अब इन सब के बारे में मैं आपको थोड़ा-थोड़ा बताती हूँ। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए बेल आइकन को भी आप साथ ही प्रेस कर दें। होता क्या है जमींदारी व्यवस्था में, जमींदारी व्यवस्था वो होती है जिसमें भूमि का स्वामित्व उस पर काम करने वालों का ना होकर उनका होता है जो जमींदार होता है, जो खेती करने वालों से कर वसूलता है। मतलब इसमें जो भूमि का स्वामित्व होगा वो उनका नहीं होगा जो उसके ऊपर खेती कर रहे हैं, वो स्वामित्व उसका होगा जिसकी वो जमीन है, और वो उनसे फिर क्या करेगा, वो उनसे फिर कर वसूलेगा। तो ये थी जमींदारी व्यवस्था। फिर आती है रैयत बाड़ी व्यवस्था। इसमें क्या था, ये जो व्यवस्था थी ये सन 1820 में मद्रास के जो तत्कालीन गवर्नर थे उस समय, वो थे थॉमस मुनरो, उन्होंने इसकी व्यवस्था की थी। और जो ये व्यवस्था है, ये व्यवस्था मद्रास, असम के कुछ भागों में लागू की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे इजारेदारी व्यवस्था की। फिर आता है आपका इजारेदारी व्यवस्था। इसमें क्या हुआ था, सर्वप्रथम वॉरेन हेस्टिंग्स ने बंगाल में 1772 में इसकी शुरुआत की थी, यानी सन 1772 में इसकी शुरुआत हुई थी। और हुआ क्या था, ये जो व्यवस्था थी ये पंचवर्षीय व्यवस्था थी। उसके कुछ समय बाद इसको क्या किया, वार्षिक व्यवस्था कर दिया गया। और इस व्यवस्था का जो मुख्य उद्देश्य था वो यही था कि राजस्व वसूल करना। भू राजस्व की इसमें पद्धति थी और मेन ऑब्जेक्टिव था भू राजस्व वसूलना। 1772 में जब इसकी शुरुआत हुई तो ये पंचवर्षीय थी। जब इसने अपने पाँच साल पूरे कर लिए उसके बाद ये वार्षिक हो गई। ये थी आपकी इजारेदारी व्यवस्था। फिर आती है आपकी महालबाड़ी व्यवस्था। महालबाड़ी व्यवस्था के जो जनक थे वो थे लॉर्ड हेस्टिंग्स। आगरा पंजाब के क्षेत्रों में इस व्यवस्था को लागू किया गया था और 1819 में हाल्ट मैकेंजी के द्वारा इस व्यवस्था का प्रस्ताव लाया गया था। तो ये थी आपकी कुछ व्यवस्था जो कि स्वतंत्रता से पूर्व थी। नेक्स्ट हम बात करेंगे भूमि सुधार के जो उद्देश्य हैं उनकी।
बात करते हैं उद्देश्य नंबर वन की। पूरे समाज में भूमि का पुनर्वितरण। फर्स्ट पॉइंट में कहा गया है कि पूरे समाज में भूमि का पुनर्वितरण हो ताकि भूमि कुछ लोगों के हाथ में ना रहे, सभी के हाथ में वो रहे। पॉइंट नंबर टू, छोटे और सीमांत किसानों के बीच अधिशेष भूमि वितरित करने के लिए एक भूमि की सीमा तय हो। जो छोटे हैं और जो सीमांत किसान हैं उनके बीच में जो भूमि का एक वितरण होना है वो कैसे हो, समान रूप से हो, इसीलिए उसके लिए एक अधिशेष भूमि वितरित करने की भूमि सीमा लागू हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे पॉइंट नंबर थ्री की, ग्रामीण गरीबी को दूर करना भी भूमि सुधार कार्यक्रम का एक ऑब्जेक्टिव है। फिर आते हैं पॉइंट नंबर फोर पर, बिचौलियों का उन्मूलन करना। ऐसा नहीं होता कि एक किसान ने जमीन में बीज बोया और फसल तैयार हो गई और वो हम तक आ गई। यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको जो किसान है, किसान के बाद जो बीच में मीडिएटर्स होते हैं, फिर वो फसलें मंडी में आती हैं, फिर वो भंडार गृह में होती हैं, तो उन सब की प्रक्रिया जो ये है इसको करने के लिए भी ना बीच में कुछ मीडिएटर्स होते हैं जिनको हम बिचौलिया कहते हैं, तो उनका निपटारा करना, उनको खत्म करना, क्योंकि वो बीच में क्या करते हैं, गड़बड़ कर देते हैं, जिसके लिए अगर हम बिचौलियों का उन्मूलन करेंगे तो कहीं ना कहीं भूमि सुधार अवश्य होगा। बात करते हैं पॉइंट नंबर फाइव की, किराएदारी में सुधार करना। कुछ लोग किराएदारी में कुछ ना कुछ गड़बड़ कर देते हैं, जैसे किसी ने किसी को भूमि किराए पर दी, तय जो मूल्य है वो उससे ज्यादा उससे वसूलना चाहता है। कई बार ऐसे जो बड़े जमींदार होते हैं वो काश्तकारों का क्या करते हैं, शोषण भी कर लेते हैं। फिर बात करते हैं पॉइंट नंबर सिक्स की, कृषि उत्पादकता में वृद्धि। भूमि सुधार का एक उद्देश्य ये भी है कि जो कृषि उत्पादकता है उसमें वृद्धि होगी अगर भूमि सुधार कार्यक्रम चलाए जाएंगे तो। फिर बात करते हैं पॉइंट नंबर सेवन की, चकबंदी लाई जाए। चकबंदी में क्या होता है कि जो आपकी बिखरी हुई जमीनें होती हैं उनको सरकार द्वारा एक प्रॉपर एक अच्छी खासी आपको लैंड मिल जाती है, जिससे कि आपको खेती करने में आसानी हो। फिर आपका आता है पॉइंट नंबर एट, सहकारी खेती को बढ़ावा देना। ये भूमि सुधार में एक अच्छा ऑब्जेक्टिव है। फिर आपका आता है पॉइंट नंबर नाइन, भूदान किया जाए। फिर आपका आता है पॉइंट नंबर टेन, जनजातीय सुरक्षा यह सुनिश्चित करके कि उनकी पारंपरिक भूमि पर किन्हीं बाहरी लोगों का कब्जा ना हो सके। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो हमारी पहले से जमीनें होती हैं उनको, जो हमारी मतलब पारंपरिक भूमि हमें मिली हुई होती है उस पे किन्हीं बाहर वाले जो लोग होते हैं उनका कब्जा ना हो, तो इससे भी जो भूमि सुधार है ये भी उसका एक ऑब्जेक्टिव है। आज की ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।